CCP, China ka Congress propaganda. When Gandhi says Jawans are beaten up by the Chinese.
जो हमारे जवानों को अरुणाचल प्रदेश में पीट रहे हैं, मैं
We should not directly or indirectly criticize our Jawans.
नमस्कार दोस्तों, मैं Ashwani Pandey, स्वागत है आप सबका एक नई वीडियो में। हाल ही में क्या हुआ कि जो कांग्रेस के लीडर हैं Rahul Gandhi जी, उन्होंने लिटरली कुछ ऐसे बयान दे दिए जो Indian army को डायरेक्टली और इनडायरेक्टली कह लीजिए वो क्रिटिसिज्म ही था, क्योंकि उन्होंने कहा था कि
आज सब सवाल पूछेंगे, आगे पीछे दाएं बाएं, यात्रा, सचिन पायलट, अशोक गहलोत, सब पूछेंगे, मगर चाइना के बारे में एक सवाल नहीं पूछा जाएगा। जिन्होंने 2000 स्क्वायर किलोमीटर हिंदुस्तान का उठा लिया, जिन्होंने हिंदुस्तान के 20 जवानों को शहीद किया, जो हमारे जवानों को अरुणाचल प्रदेश में पीट रहे हैं, मैंने कहा हिंदुस्तान की प्रेस मुझसे इनके बारे में एक सवाल नहीं पूछेगी। सच था, सच था।
Indian army की pitai हो रही है और जो हमारी मौजूदा गवर्नमेंट है वो चुप है। इंडिया और पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में जानते हो आप क्या फ़र्क है? पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में पाकिस्तान की army को इन्वॉल्व किया जाता है और वो इन्वॉल्व रहती भी है। इंडिया की पॉलिटिक्स में कभी army को इन्वॉल्व नहीं किया जाता है, ना तो नेताओं द्वारा ना army खुद इन्वॉल्व होती है। और अभी ये इसका कभी भी हिस्ट्री भी नहीं रहा है कि कभी Indian army को इन्वॉल्व किया गया हो पॉलिटिक्स में। लेकिन कभी कभी क्या होता है कि कोई एक पर्टिकुलर पार्टी को क्रिटिसाइज करने के चक्कर में इनडायरेक्टली कोई और क्रिटिसाइज हो जाता है। जैसे कि Indian army टारगेट हो गई कि या Indian army की pitai हो रही है और मौजूदा गवर्नमेंट चुप है। वो हो सकता है कि उनका इंटेंशन रहा हो मौजूदा गवर्नमेंट को घेरने की, लेकिन इनडायरेक्टली उन्होंने Indian army को क्रिटिसाइज कर दिया, जो कि एकदम से अनएक्सपेक्टेबल है। और इसके अलावा क्या है कि अभी हाल ही में बहुत सारी सोशल मीडिया पे जो वीडियो वायरल हुई है उसमें ये क्लियर दिख रहा है, ओबियसली आप लोगों ने भी देखा होगा कि किस तरह से Indian army ने चाइनीज़ army की pitai करी।
This video, it's more than a year old, from September 2021, from what we understand from an Indian military source. And here you have the Chinese and Indian militaries beating each other over a barbed wire high in the Himalayas. Again, we've been able to confirm that this took place around September 28th, 2021. This is according to an Indian military officer in the area of Arunachal Pradesh. The video goes on.
बोला जा रहा है कि ये वीडियो पुराना है, मैं कह रहा हूँ कब का भी हो, लेकिन जो वीडियो है वो असलियत है तो सही। यानी जब भी pitai हुई होगी चाइनीज़ army की हुई है, 2021 का वीडियो है वो दरअसल, लेकिन अच्छे से pitai हुई है उनकी। तो इसका ये बिल्कुल मतलब नहीं कि हम Indian army के ऊपर अटैक कर दें और इस तरह से क्रिटिसाइज़ करें अपने पॉलिटिकल गेन्स के लिए। तो ये एक गलत किया Rahul Gandhi जी ने। और उसके बाद में क्या हुआ कि जो भारत के एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर हैं सुब्रमण्यम जयशंकर, उन्होंने राज्यसभा में खड़े होकर, वो बीजेपी से एमपी हैं राज्यसभा के, उन्होंने कहा कि देखो ऐसा है, हम कुछ भी करें लेकिन पॉलिटिकल गेन्स के लिए अपनी हद को ना पार करनी चाहिए और लिटरली हमें Indian army को नहीं क्रिटिसाइज़ करना चाहिए। मैं चाहता हूं कि आप सब इस वीडियो को देखें, ये क्लिप है राज्यसभा की।
So I want to say something, sir. If we were indifferent to China, who sent the Indian army to the borders to defend our
ऐसे कैसे हो सकता है?
If we were indifferent to China, why are we today pressing China on disengagement and de-escalation? Why are we saying publicly that our ties are not normal? So we have no problem if there is political differences, if there is even political criticism. I have heard sometimes that my own understanding needs to be deepened. When I see who's giving the advice, I can only bow in respect. But I think we should not directly or indirectly criticize our Jawans. When our Jawans, sir, are standing, sir, our Jawans are standing, sir, in Yangtze, in Yangtze at 13,000 feet. At 13,000 feet, they are standing there defending our border. They do not deserve to have the word pitai. The word pitai should not be used for our Jawans, sir. Sir, our Jawans are standing their ground. Please. So they should be respected, they should be honored, they should be appreciated. This is not something which is appropriate.
ऐसे एक्सीडेंट से क्या होता है कि इंडियन पॉलिटिक्स का जो स्तर है वो नीचे जाता है। ओबियसली हम एक डेमोक्रेसी हैं और हमें फ्री स्पीच का और इन सब चीज़ का अच्छा सा फ्रीडम मिला हुआ है, लेकिन इसका ये कभी मतलब नहीं है कि कुछ मामलों में आपकी स्पीच का भी ख्याल रखा जाता है कि वो किस लेवल तक होनी चाहिए। तो कुछ क्राइटेरिया होता है। ऐसे ही army के ऊपर भी आप इस तरह से कमेंट नहीं कर सकते हो। ओबियसली किसी पार्टी को क्रिटिसाइज करने के चक्कर में आप army को भी नहीं क्रिटिसाइज कर सकते हो। अपना जो व्यक्तिगत और जो पॉलिटिकल आइडियोलॉजी है वो अपने पास होना चाहिए, या अपने आपस में पार्टी में चाहे कांग्रेस बीजेपी को क्रिटिसाइज़ करे या कि बीजेपी कांग्रेस को करे या आम आदमी या जेडीयू या शिवसेना, जो भी जिसको चाहे क्रिटिसाइज़ करे, लेकिन लिटरली इसमें army को कभी इन्वॉल्व नहीं करना चाहिए, नहीं तो हमें और पाकिस्तान में कोई फ़र्क नहीं रह जाएगा। तो इस वजह से ये काफ़ी एक दुखद बात है कि Indian army को क्रिटिसाइज़ किया गया इनडायरेक्टली और डायरेक्टली जो भी जैसे भी। और Indian army ही है जिसकी वजह से हम हैं, क्योंकि हमारे पास में दो ऐसे दुश्मन हैं जो हमारे कंधे पे बंदूक रखकर बैठे हैं कि कब हमारी हल्की सी भी आंख झोंपे और वो हमें मार दें। तो इस वजह से अगर ऐसे सिचुएशन में आप जी रहे हो और Indian army आपका सुरक्षा कर रही है तो उसके बारे में इस तरह से शब्द बोलना ही आपके लिए एकदम से गुनाह जैसा है। तो इस वजह से ऐसा नहीं होना चाहिए कि पॉलिटिकल गेन के लिए इन the future कोई अपने सबसे निम्न स्तर पर चला जाए। बाकी ऐसी और वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद।